नमस्कार दोस्तों मुके साहू क्लासिस चैनल पर आपका स्वागत है लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसे दबा दीजिए उसके पाद बेल आइकान दिखेगा घंटी का चिनना दिखेगा उसे दबा दीजिए ताकि सभी वीडियो सही समय पर आप देख सके देखिए बहुत सारे प्रश्ण आ रहे हैं कि ए में अलग दिया है टी में अलग दिया इतना रेंक है तो होगा की नहीं इतना रेंक है तो होगा की नहीं चलिए थोड़ा इसमें अपन देख लेते हैं कि ए और टी अलग-अलग रैंक दिया है तो किस तरह का इसमें तरीका ह होगा selection का और आपका E में कुछ अलग दिख रहा है T में अलग दिख रहा है वो उसका कारण क्या है तो यह मुक्रिस्ताओ classes Google में search कर लीजे मिल जाएगा आपको सभी वीडियो या YouTube में search किजिए देखिए चलो हम मान लेते हैं कि general OBC की बात कर रहा हूं कि general में आपका जिविज्ञान में है मान लीजिए कि 60 है किस में 60 है E के डर में और T के डर में है मान लो 100 मान लीजिए example के लिए और आपका rank है T में है आपका 160 और E में है आपका 190 अब सोच रहेंगे कि इसमें 120 इसमें 160 क्यूं है ऐसा इसलिए है कि कई candidates ऐसे हैं जिन्होंने E में तो select किया था लेकिन T को select नहीं किया था इसलिए वो T में count नहीं हो रहे हैं और उनके ना होने के कारण ही आप 160 rank में है अब यहां से क्या दिख रहे है कि यहां 190 पे हैं आप और यहां 160 में हैं इसका मतलब यह है कि 30 candidate ऐसे हैं जो E में apply किये हैं और T में apply नहीं किये हैं इस rank तक 190 rank तक E समर्ग में और वो 30 का number जो है वो आप से जादा है क्योंकि देखिए आप यहां पर 160 में हैं मतलब नंबर paper तो एक ही दिया है आपने और उसी paper के धार पर rank बना है यहां आपका rank 160 है जब कि यहां 190 इसका मतलब क्या है कि 30 लोग और हैं जो आप से जादा नंबर लेकर आप से आगे वाले rank में हैं इसलिए यहां पर आपका 190 में हैं देखिए difference तरिफ इसलिए है कि कई लोग सिर्फ E को select किया है और ऐसा कोई नहीं है जिसने E को select नहीं किया है हाला कि T को ना select करने वाले कुछ लोग हैं उसकी संख्या भी बहुत कम हैं तो आप देख सकते हैं अब देखिए 30 कंतर समझ आ गया वो 30 कंडिडेट को कुछ देर के लिए भूल जाईए अब मान लिजिए कि यहां 60 पद है और यहां 100 है तो 60 मान लो कि E में यह 60 है और यहां पे जो 100 पद है तो सुरू के जो 60 बंदे यहां है और सुरू के 60 बंदे यहां है वो दोनों एक ही बंदे हैं मान लिजिए तो वो तो मान लीजिए कि E में चले गए वो 60 बंदे E वाले इसमें तो वो T में जोइन नहीं करेंगे मतलब E में चले गए मतलब इसके 60 के बाद जो और 60 हैं उनका सेलेक्शन हो जाएगा क्योंकि 100 पत का तो इसमें नुक्ती करना ही है तो यहां से 100 लोग 100 लोगों में से 100 पत में से शुरू के 60 वाले E में चले गए तो उसके पीछे जो और 60 रेंग तक हैं 60 के बाद और 60 लोग हैं उनका सेलेक्शन हो जाएगा मतलब कितने रेंग तक सेलेक्शन हो सकता है 100 60 चले गए 60 और जुड़े तो 120 रेंग तक सेलेक्शन अराम से हो जाएगा 120 रेंग तक ठीक है 120 रेंग तक सॉरी 120 रेंग तक नहीं 160 रेंग तक सेलेक्शन हो जाएगा कैसे समझे आप क्योंकि देखिए यहां 100 पत है सुरू के 60 तो चले गए यहां E में बचे कितने 100 लोग बच गएं यहां से सुरू के 60 यहां चले गए E वाले में तो यहां 100 बचे हैं और 100 पत भरना है तो यह 160 रेंग तक सेलेक्शन हो जाएगा मतलब आपका सेलेक्शन हो जाएगा अभी मैं 30 जो बंदे थे यह 30 का अंतर दिख रहा है तो उसको छोड़ने के लिए बोल जैता अब दूसरा केज बता रहा हूँ मान लोग वो 30 बंदे को भी हम काउन कर रहे हैं क्योंकि क्योंकि उनका नंबर आपसे जादा है तभी तो आपका यहां 190 हो गया 160 यहां था यहां 190 हो गया क्योंकि 30 लोग आपसे आगे हैं अब यह भी मान लीजिए कि 30 बंदे जो है यह 160 पद है उसके अंतर गत आगे हो 30 बंदे तो आपसे जो आगे हैं और उन्होंने शरी क्या बोलते हैं E में अपलाई किया था तो वो यहां सेलेक्ट हो गए तो उसके बाद भी 30 और लोग हैं यहां वो यहां सेलेक्ट हो जाएंगे क्यों क्योंकि उनका रेंग आपसे ज़्यादा होगा क्योंकि उनका रेंग आपसे ज़्यादा होगा और 160 का नहीं होगा इस तरह का इसमें complication है थोड़ा थोड़ा आपको difficult है लग सकता है लेकिन इसी तरह का इसमें कुछ आगे का procedure होगा देखिए अभी यहां भी आपको कुछ-कुछ doubt हो गया होगा क्योंकि थोड़ा जिग-जेग हो गया कुछ और मोचोड हो गया लेकिन यही होगा तो यह बताने का प्रियास था आप अपना comment section में राय लिखिए क्या तरीका हो सकता है क्या नहीं हो सकता और like कीजिए comment कीजिए share कीजिए मुकेश सावकला से share channel को सब्सक्राइब कर लिजिए धन्यवाद जैहिन जैचाटिस गड़